नमस्कार साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो बस साथियों, सभी प्रकार के जितने भी कच्चे कर्मचारी हैं तो उनके लिए जो है कुछ ताज़ा खबरें ले आए हाँ। वह अलग अलग प्रकार से जितने भी जो भी जहाँ भी कर्मचारी लग रहा है, चाहे कोई ठेकेदारी से लग रहा हो या Haryana कौशल रोजगार निगम से लग रहा हो। तो सबसे पहले तो बात कर लेते साथियों, ग्रामीण चौकीदारों ने लगाया अनदेखी का आरोप, पीएफ कार्ड जारी नहीं। तो इस प्रकार से वे जितने भी ग्रामीण चौकीदार हैं, इन्होंने जो है आरोप लगाने का काम किया है कि हमें जो है ना तो ईएसआई कार्ड दिए गए हैं, ना पीएफ कार्ड हमारे जारी करे गए। प्रदेश सरकार की ओर से जो घोषणा के बाद भी कई महीने बीत जाने के बाद में आज तक हमें जो है सुविधाएँ नहीं दी गई है, ना ही ग्रामीण चौकीदारों को समय पर मानदेय मिलता है। पिछले दो महीने से हमारी जो Salary है वो भी जारी नहीं करी गई है। Haryana के पूर्व मुख्यमंत्री ग्रामीण चौकीदारों के बारे में कहते थे कि ग्रामीण चौकीदार Haryana प्रदेश की आंख, कान व नाक हैं, जो गांव की हर प्रकार की जो है सूचना को सरकार के पास में पहुंचाते हैं, लेकिन इन्हें भी जो है सुविधाएं Haryana सरकार की तरफ से नहीं दी जा रही हैं, इसीलिए इन्होंने आरोप लगाया है और Haryana सरकार से मांग करी कि आपने जो भी हमारी मांगें मानी थी उनको जो है पूरा करने का काम कराया जाए। उससे आगे बात कर लेते साथियों, चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को ब्याज मुक्त ऋण देने की मांग रखी है। भाई इस प्रकार से जितने भी ऑल Haryana पीडब्ल्यूडी मैकेनिकल कर्मचारी यूनियन की मीटिंग हुई, तो इस प्रकार से जो इस मीटिंग के अंदर जो है इन्होंने बताया कि अपने कर्मचारियों को अनाज खरीदने के लिए कोई पत्र जारी नहीं किया, जिससे जो है कर्मचारियों में काफ़ी रोष फैला हुआ है। अगर सरकार ने समय रहते हुए अपने चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को वीट Loan नहीं दिया तो सरकार को अवश्य जो है खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो इस प्रकार से जो चतुर्थ श्रेणी के जो कर्मचारी इन्होंने मांग रखी है, वे हमें जो है ब्याज मुक्त ऋण देने का काम कराया जाए। और उससे आगे बात कर लें साथियों, भाई रिश्वत लेते हुए पकड़ा गया नगर निगम का कंप्यूटर ऑपरेटर जो Haryana कौशल रोजगार निगम से लगा हुआ था। प्रॉपर्टी आईडी बनाने के नाम पर जो है तीन हज़ार की रिश्वत लेते हुए पकड़ा गया। अब इसको जो है टर्मिनेट करने का काम कर दिया है विभाग के द्वारा। तो इस प्रकार से जो भी इसके ऊपर आरोप लगा था और इसको जो है एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने तुरंत गिरफ्तार कर लिया। आयुष सिन्हा का कहना है कि आरोपी आशीष को टर्मिनेट कर दिया गया है, अवैध काम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अन्य कर्मचारी भी इससे जो है सबक लेवें और ईमानदारी से जो भाई काम करें। और उससे आगे बात कर लें साथियों, भाई जिन भी कर्मचारियों ने नवंबर महीने में पंद्रह सौ रुपये फीस कटवाई थी तो उन कर्मचारियों के जो चिरायु कार्ड बनने शुरू हो चुके हैं। आप भी कोई भी पात्र है तो वो अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर जाके या अटल सेवा केंद्र पर जाके अपना अपना कार्ड जो है निकलवा सको हो। कैशलेस मेडिकल सुविधा पाँच लाख रुपए का इलाज इसके अंदर मिला है। जिस भी कर्मचारी ने या परिवार ने पंद्रह सौ रुपये कट करवाए थे तो वो जो है अपना अपना सी एस सी सेंटर पर जाके कार्ड निकलवा सका है। दो दिन पहले यह जो है योजना शुरू करी गई है। तो इस प्रकार से जो कर्मचारियों ने बताया था कि छः महीने लगभग बीत चुके हैं और अब हमारे कार्ड जो है वह बनने शुरू हुए हैं।
और उससे आगे बात कर लें साथियों, परिवार पहचान पत्र में अलग आईडी बनवाने का ऑप्शन खुल चुका है, गाइडलाइन का इंतजार है। यानी कि भाई इस प्रकार से जो भी कर्मचारी है अगर वो अपनी परिवार पहचान पत्र आईडी को अलग करवाना चाहता है तो उसके लिए ऑप्शन खोल दिया गया है। सरकार एक लाख अस्सी हज़ार रुपये इनकम वाले परिवारों को बीपीएल की श्रेणी में मानती है। इससे ऊपर इनकम वाले को कुछ लाभ नहीं मिलता। परिवारों की अलग आईडी होने से अधिकतर परिवार एक लाख अस्सी हज़ार रुपये वाली श्रेणी में आ सकते हैं। इससे वे बीपीएल आयुष्मान बन जाता है। अधिक इनकम होने से अधिकतर लोगों के बीपीएल कार्ड कट गए, जिससे उनको जो भी मिलने वाली सारी सुविधाएं बंद हो चुकी है। तो इसलिए आप भी अगर अपनी फैमिली आईडी को अलग करवाना चाहते हैं तो आप भी जो करवाने का काम कर सकते हो, जिसके लिए ऑप्शन खोल दिया है, सिर्फ गाइडलाइन आनी बाकी है। शिविर में सबसे अधिक शिकायतें जो अलग आईडी की जारी थी, तो इसलिए जो सरकार ने यह कदम उठाया है। और उससे आगे बात करना साथियों, परिवार का कोई भी सदस्य हैप्पी कार्ड को ले जा सका है। अब जिसके लिए जो शर्तें लगाई गई थी वो हटा दी गई हैं, नए आदेश जारी हुए हैं। अब परिवार का कोई भी सदस्य फैमिली आईडी दिखाओ और अपना हैप्पी कार्ड अपना जो है निकलवा सको अपने बस डिपो से। यानी कि वह पीछे जो है हिदायत दी गई थी वह परिवार के सभी सदस्यों को आना पड़ेगा, तो इसलिए अब जो है किसी भी एक परिवार के एक सदस्य को जाना होगा, जिसके तहत जो हरियाणा सरकार एक हज़ार किलोमीटर तक की फ्री बस यात्रा देवा है। आप भी अपना जो है कार्ड प्राप्त कर सको हो। पचास रुपये में एक हज़ार किलोमीटर की यात्रा निःशुल्क दी जाओगी। तो आप साथ तक जो है यही ताज़ा जानकारी लेके आए थे। आप साथ वीडियो देखे आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।